नमस्कार मलूना राम और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब और फेस्बूक पेज आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर जो तस्वीरे देख पा रहे हैं वो तस्वीरे हैं भीनमाल पुलिस ताने की 28 ग्राम अविद मादर परदाद इसमेक के साथ इन तीनों को ग्रफतार किया है जिसमें दो यूवक जिसका नाम है माधा राम पुत्रधना राम जाती देवासी उमर 34 साल जो गजीपूरा पुलिस ताना भीनमाल का और दूसरा आरोपी है बेचरा राम उफ मैश कुमार जो द साथ में आरोपी है बेचरा राम उसकी पतनी जोसना देवी को भी पुलिस ने ग्रफतार किया है ये तीनों इस इसकोर्पियों में थे और उस दोरान पुलिस को सुचना भी ली कि एक स्कोर्पियों जिसके नंबर ये है और वो स्कोर्पियों जसनपुरा रोड की तरफ आ है और जिसमें इसमेक है जिसको लेकर भीनमाल पुलिस ने कारवाई को अंजाम दिया थतकाल भीनमाल पुलिस की जो टीम है वो मौके पर पहुंची इसकोर्पियों की तलासी ली गई संदिक लगे पुलिस को जिसमें एक मेला और दो युवक थे जिनकी तलासी ली गई और तलासी में पुलिस को 28 ग्राम जो इसमेक है वो प्रामद हुई पुलिस ने तीनों को ग्रफतार कर लिया है जो इस कोरपियो वाहन है उसे जब्द कर लिया है और अब जो आरोपी ग्रफतार किये गए हैं उनसे लगातार जो पुलिस है वो पूस्तास कर रही है लेकिन सबसे म युवा है वो इसमें के नसे के दलदल में फस्ते जा रहे हैं इसमें के नसे के आदी हो रहे हैं और उसके चलते जो युवा इसमें के आदी हो चुके हैं वो धीरे धीरे क्राइम की दुनिया में जा रहे हैं अपराद की दुनिया में जा रहे हैं और कहीं वारदातों को कोई पैसे नहीं मिलना के चलते हैं इसमें एक मिलनी पाती और वो युवा, बाद मैं पैसे और नसे के लिए क्राइम और अप्राद हैं वो कर रहे हैं, ऐसे में हम सब को आगे आकर क्योंकि प्लिस तो लगातार कारवाई करी ही रही है, जहां पर भी आपको लगे कि इसमें की तसकरी हो रही है यहां पर इसमें की तसकरी होते आपको दिखती है या इसके साथ ही आपको लगे की कोई युवक या कोई वेक्ती है जो इसमें का नसा कर रहा है तो ततकल आप पुलीस को सोचना दें ताकि वो कारवई हो सके और जो इसमें का दलदल लगाता फैलता जा रहा है इसमें की तसकरी के चलते लगाता जो यूआ है वो इस नसे में फस्ते जा रहे हैं वो आके रुके पुलीस एक बड़ा एक्षिन ले सके उसके सासात में जो समाज है जो आम जन है उनमें भी जागरुकता हैं उसको लेकर हम सब को आगे आना होगा और हम सब को आगे आने के साथ ही जागरुकता लानी होगी तो इसमें के तसकर हैं सप्लाइर हैं बड़े बड़े जो सप्लाइर हैं वहां तक पुलिस को पहुँचना होगा ताकि ये इसमें एक सप्लाइर का जो बड़ा network है वो police तोड़ सके